हेलो फ्रेंड्स, मैं Anamika स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel happy life with Anamika में। तो कुछ और अमेजिंग सी टिप्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। I hope आप लोगों को ये सारी टिप्स पसंद आए और आपके जो डेली के काम हैं उनमें इनसे मदद मिल सके। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज की हमारी पहली ट्रिक है, जब भी कभी हम किसी भी बर्तन में अंडे उबालते हैं या कोई भी ऐसी चीज़ बनाते हैं जिसकी स्मेल जो होती है वो उस बर्तन में रह जाती है और फिर जब हम उसी बर्तन में कोई दूसरी चीज़ बनाते हैं तो उसमें उसकी स्मेल आने लगती है। तो ऐसे में हमें लेना है बेसन और जिस भी किसी बर्तन में से स्मेल आ रही हो उसमें आप बेसन डाल दीजिए और उसके बाद उसको उसी तरीके से बस पानी से, हमें सादा पानी से इसको धुलना है। इसमें कोई भी साबुन वगैरह हमें नहीं लगाना है क्योंकि हम इसको पहले से ही धुल चुके हैं। तो अब हमें बस इसमें से इसकी स्मेल हटानी है। तो आप ये ट्रिक ज़रूर आजमा कर देखिएगा, किसी भी बर्तन में से ऐसे स्मेल आ रही हो तो आप उसे बेसन से धुल के देखिए तो उसमें से बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी, सारी जो उसकी गंदी स्मेल है वो चली जाएगी। तो अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों, जब भी हमारे घर में कोई मेहमान वगैरह आते हैं और हम नाश्ता लगाते हैं तो उसमें खासकर ये बिस्किट और नमकीन, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि इस तरीके से खुली रखने की वजह से बहुत जल्द ही सील जाती हैं, जिसकी वजह से इनमें नमी आ जाती है और बरसात के मौसम में तो ये बहुत ही ज़्यादा आम बात है। तो इसको हम किस तरीके से वापस से क्रंची बना सकते हैं, जैसे बिस्किट का जो कुरकुरापन होता है, जो नमकीन में एक कुरकुरापन होता है, उसको हम फिर से वापस ला सकते हैं। तो जब भी आप इस तरीके से नमकीन बिस्किट आपने प्लेट में निकाल के रखे हैं, किसी के जाने के बाद आप तुरंत उनको इसी तरीके से उठाकर फ्रिज में रख दीजिए और पाँच छः घंटे के लिए इन्हें इसी तरीके से फ्रिज में छोड़ दीजिए। आप चाहें तो अपने जो बिस्किट के बॉक्स वगैरह हैं उनको भी आप फ्रिज में रख सकते हैं। तो उसके बाद जब आप इन्हें निकालेंगे ना तो आप इन्हें देखेंगे ये वापस से उतने ही क्रंची हो जाएंगे जितने कि ये पहले थे। और जो क्रीम वाले या चॉकलेट के जो बिस्किट्स होते हैं ना, जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, वो बिस्किट बहुत ही ज़्यादा जल्दी सील जाते हैं। तो उनके साथ आप ये ट्रिक ज़रूर आजमा सकते हैं। तो वैसे आप नॉर्मल किसी भी बिस्किट को आप फ्रिज में रख सकते हैं, जिससे उनमें हमेशा कुरकुरापन बना रहेगा। और अगर आपको मेरी कोई भी टिप पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक। तो जब भी हम किसी भी डिब्बे में मसाले भरते हैं और ये मसाले देखिए इस तरीके से ऊपर तक आ जाते हैं, उसके बाद इनमें चम्मच डालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। तो जब भी हम इसमें चम्मच डालते हैं तो ऊपर तक मसाले भरे होने की वजह से चम्मच जो है वो अंदर की तरफ नहीं जाता है। और जब भी हमें मसाले निकालने होते हैं तो हमें बार-बार अलग चम्मचों का इस्तेमाल करना पड़ता है, जिससे बहुत सारी चम्मचें बेकार में ही गंदी होती हैं। तो अब एक बहुत ही आसान सी ट्रिक से आपकी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो मैंने ली है एक रबर बैंड। तो जब भी किसी भी डिब्बे में इस तरीके से मसाले बहुत ज़्यादा भरे हों तो आप एक रबर बैंड को बाहर की तरफ इस तरीके से लगा दीजिए और उस रबर बैंड में चम्मच को फंसा दीजिए। तो देखिए है ना आसान सा उपाय।
अब हमें बार बार किसी अलग चम्मच का इस्तेमाल भी नहीं करना पड़ेगा और जब भी हमें अपने मसाले को इस्तेमाल करना है तो हम डिब्बा खोलेंगे, साइड से चम्मच निकालेंगे और उसका इस्तेमाल करके वापस इसको वहीं लगा देंगे। जब आपके मसाले थोड़े खाली हो जाएँ, उसके बाद आप इस चम्मच को वापस उसी में डाल दीजिए। तो दोस्तों आई होप आपको ये ट्रिक भी पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा मत। चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों जब भी हमें कोई साड़ी, दुपट्टा या कोई भी इस तरीके से कपड़े पहनने होते हैं जिनमें हमें सेफ्टी पिन का इस्तेमाल करना होता है, पर कई बार क्या होता है कि जो सेफ्टी पिन होते हैं वो अच्छी क्वालिटी के नहीं होते हैं और जब हम इन्हें लगाते हैं ना किसी कपड़े में, स्पेशली जब हम साड़ी में या ब्लाउज़ में उसको लगाते हैं, जब कई परतों के अंदर हम पिन को डालते हैं तो पिन इस तरीके से देखिए जाता नहीं है, क्योंकि उनकी जो धार होती है, जो आगे से जो उनका नुकीलापन होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है, जिस वजह से ये सेफ्टी पिन इसके अंदर नहीं जाते हैं। और हम कई बार अच्छे अच्छे सेफ्टी पिन बाज़ार से लेकर आते हैं, पर वो भी कुछ ही दिनों बाद इस तरीके से हो जाते हैं। तो अब हम इन्हें किस तरीके से सही कर सकते हैं? मैंने आपको कई चीज़ों में धार रखना बताया है, तो आज बताती हूँ सेफ्टी पिन में धार कैसे रखते हैं। तो मैंने लिए उसके लिए नेल कटर। तो नेल कटर में जो नेल फाइलर होता है, वैसे तो आप इसको डायरेक्ट नेल फाइलर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर बहुत से लोगों के पास नेल फाइलर नहीं होता है, तो ऐसे में नेल कटर तो हर किसी के घर में ज़रूर होता है। तो नेल कटर में एक नेल फाइलर लगा हुआ आता है, तो उस पर आप पिन को इस तरीके से रगड़ेंगे तो रगड़ने से कुछ ही मिनटों में आपके जो सेफ्टी पिन है उसमें नुकीलापन जो होता है ना, वो वापस से आ जाएगा। और जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो बहुत अच्छे से आप सेफ्टी पिन को लगा सकते हैं। कितनी भी मोटी परत है उसके अंदर सेफ्टी पिन बहुत ही आसानी से चला जाएगा। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, तो इसमें काफ़ी परतों के अंदर बीच में हमने सेफ्टी पिन को डाला है तो बहुत ही आसानी से सेफ्टी पिन चला गया है। तब आपके जितने भी पुराने से पुराने सेफ्टी पिन हो ना, उनको आप इस तरीके से वापस से सही कर सकते हैं और वो उनको फिर से इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो अब आपको बार-बार सेफ्टी पिन खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये ट्रिक भी पसंद आई हो। पसंद आई हो तो एक लाइक तो आप कर ही सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों साबुन का गलना तो एक आम समस्या है हर किसी के घर में। साबुन जब भी आप रख देते हैं नहाने के बाद, कोई भी कपड़े धोने का साबुन हो या नहाने का साबुन हो, वो इस तरीके से नीचे से गल जाता है। और भले ही आपकी साबुनदानी में कितने भी छेद हों, इससे जो उसका पानी है ना, पानी तो निकल जाता है, पर जो नमी होती है साबुन में वो हर समय उसमें बनी रहती है और धीरे-धीरे जो साबुन है वो गलने लगता है। तो चलिए अभी एक आसान सी ट्रिक से हम अपने साबुन को गलने से किस तरीके से बचाते हैं देखते हैं। तो हमें लेना है दो रबर बैंड और इन रबर बैंड्स को हम साबुनदानी में इस तरीके से चढ़ा देंगे। आप किसी भी तरीके की रबर बैंड, रबर बैंड थोड़ी सी आप देखिए मोटी हो, बहुत ज़्यादा उसमें लचीलापन ना हो। इस तरीके से हमने साबुनदानी में रबर बैंड को चढ़ा दिया है। और जब भी अब आप साबुन का इस्तेमाल करें तो इस्तेमाल करने के बाद साबुन को इस तरीके से इसके ऊपर रख दीजिए। तो इससे जो साबुन है वो साबुनदानी में नीचे टच नहीं होगा, जो पानी है इसका वो भी निकल जाएगा और ऊपर की तरफ रखे रखे धीरे धीरे साबुन की जो नमी है वो भी ख़त्म हो जाएगी, जिसकी वजह से साबुन जो है वो नहीं गलेगा। तो दोस्तों आशा करती हूँ कि ये ट्रिक भी आपको पसंद आई हो।
तो चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। दोस्तों, किचन में बर्तन वगैरह धुलने के बाद भी एक हल्की हल्की सी स्मेल सी जो होती है वो किचन में हमेशा बनी रहती है, जिसका कारण होता है ये बर्तन धुलने वाले स्पॉन्ज या जूने। बर्तन धुलने के बाद हम इन्हें इसी तरीके से यूं ही रख देते हैं, जिससे इनमें पानी भरा रहता है, थोड़ी बहुत गंदगी रहती है, जिसकी वजह से पूरे किचन में ही बहुत ही ज़्यादा गंदी स्मेल आती है। तो सबसे पहली बात कि जब भी आप स्पॉन्ज को यूज़ करके रखें तो उन्हें हमेशा अच्छी तरीके से धुल के रखें और कोशिश करें कि हर दो तीन दिन के अंदर आप इन्हें गर्म पानी में अच्छी तरीके से धुल के साफ कर लें, जिससे इनमें जो भरी गंदगी होती है वो साफ हो जाती है और बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है। और स्पॉन्ज को हमें किस तरीके से रखना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो इस तरीके के फूड कंटेनर बॉक्स जो होते हैं या कुकीज़ वगैरह जो भी कुछ आपके घर में सामान आता है उसमें इस तरीके के ट्रांसपेरेंट बॉक्स आते हैं। तो इनका इस्तेमाल आप जूने रखने के लिए कर सकते हैं, पर इसमें हम डायरेक्ट ऐसे ही जूने को नहीं रखेंगे। तो पेचकस की हेल्प से मैं पेचकस को थोड़ा सा गर्म किया है और उससे मैं इसमें होल बना रही हूँ, जिसकी वजह से जब हम जूने को या स्पॉन्ज को इसमें रखेंगे उसका जो पानी है वो इसमें बिल्कुल भी रुकेगा नहीं और हमारे जो जूने या स्पॉन्ज वगैरह हैं वो एकदम ड्राई रहेंगे। तो देखिए मैंने इसमें इस तरीके से होल कर लिए हैं और अब हम इसमें अपने जूने वगैरह को सबको स्टोर करके रखेंगे। तो जब हम इनको इस तरीके से रखेंगे तो ये जो हमारे स्पॉन्ज हैं ये देखने में भी अच्छे लगेंगे और इसमें से कोई स्मेल वगैरह भी नहीं आएगी और बिल्कुल भी गीले नहीं रहेंगे। और इस तरीके के बॉक्स को जब आप अपने सिंक के पास रखेंगे तो हमारे सिंक के पास का जो एरिया है वो साफ सुथरा और थोड़ा ऑर्गेनाइज लगेगा। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये ट्रिक पसंद आई हो। पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों, जब भी हम बर्तनों को धुलते हैं तो बर्तन के धुलने के बाद जब बर्तन सूख जाते हैं उसके बाद हल्की हल्की सी साबुन की जो परत होती है वो हमें बर्तनों पर दिखाई देती है, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह है। और ऐसा अक्सर जब साबुन से हम बर्तन को धुलते हैं ना, तब हमें ये परत ज़्यादा दिखाई देती है। अगर आप किसी लिक्विड डिश वॉश का यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये परत शायद उतनी ना दिखाई दे। तो इस तरीके के बर्तनों को हमें दोबारा से धुलना पड़ता है, जिसकी वजह से हमारा डबल डबल काम हो जाता है और हमें दुगनी मेहनत लगती है। तो अब जब भी कभी आप बर्तनों को धुलें, अगर आप साबुन से बर्तन धुल रहे हैं, मैं आपको साबुन से ही बर्तन धुल के भी दिखा रही हूँ। तो जब भी आप साबुन से बर्तनों को धुलें तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि जितने भी बर्तन होते हैं उन सभी में साबुन लगा के उनको एक तरफ रख लेते हैं और उसके बाद फिर हम इन्हें एक एक करके पानी से धुलते हैं। तो साबुन लगने के बाद जब बर्तनों को हम पानी से धुलें तो पानी से धुलने से पहले आप अपने एक हाथ में एक मोजे को पहन लीजिए, कोई भी पुराना मोजा ले लीजिए, अच्छा साफ सुथरा मोजा हो ये याद रखिएगा। और उसके बाद बस इस तरीके से हाथ से बर्तनों पर आप हाथ फेरते जाइए और बर्तन को धुल धुल के रखते जाइए। तो इस तरीके से जब आप हाथ फेरेंगे बर्तनों पर तो उसमें जो भी साबुन वगैरह जो लगा रह गया होगा वो सारा छूट जाएगा। हम क्या करते हैं, पानी से बस बर्तनों को धुला और बर्तन को इस तरीके से रख दिया और उसके बाद जब वो साबुन सूख जाता है तो सूखने के बाद उसकी जो सफ़ेद परत होती है वो हमें दिखाई पड़ती है। तो देखिए इस तरीके से आप हाथ फेर के जब बर्तनों को धुलेंगे तो उसमें जितना भी साबुन होगा वो सारा सब निकल जाएगा और बहुत ही कम मेहनत में आपके बर्तन अच्छे से चमकेंगे। दोस्तों, बहुत सी जगह गांव वगैरह में मैंने आज भी देखा है कि लोग मोजे से ही बर्तनों को धुलते हैं। उससे जो बर्तन होते हैं वो बहुत ज़्यादा साफ भी हो जाते हैं और उनमें कोई साबुन वगैरह भी नहीं लगा रहता। तो आपको ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye and take care.